उत्तराखंड के मुख्यमंत्री pushkar singh dhami के बारे में कहा जाता है कि वे अपनी मर्जी से न तो कभी कुछ कहते हैं और न करते हैं। दिल्ली से जो कुछ करने के लिए या कहने के लिए कहा जाता है वे वही करते हैं या कहते हैं। हाँ, कभी-कभी पौड़ी वाले बड़े भाई योगी जी की नकल तो जरूर कर लेते हैं, हालांकि हम ऐसा नहीं मानते। हमारा मानना है कि कुछ काम वे खुद भी करते हैं। रही दिल्ली से लगाव की बात, तो दिल्ली से अथाह प्रेम तो उत्तराखंड के ज्यादातर नेताओं को रहा है, वे बीजेपी के हों या कांग्रेस के। धामी जी के मामले में इतना जरूर है कि उनका दिल्ली वाला लगाव कुछ एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा किस्म का है। दिल्ली में किसी ने कहा कि हम यहां केदारनाथ धाम बना देते हैं, तो धामी साहब तुरंत चल पड़े शिलान्यास करने। अब कहा जा रहा है कि धामी जी के प्रयासों से दिल्ली में केदारनाथ धाम मंदिर बनाने का फैसला वापस हो गया है। इस मामले में कौन जीता कौन हारा, विस्तार से बात करेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, baat bolegi चैनल पर आपका स्वागत। मेरा नाम है trilochan bhatt और मैं करता हूं जन सरोकारों की बात। दोस्तों, जन सरोकारों की बात करने के लिए मुझे कहीं से कोई पैसा नहीं मिलता, मेरी इनकम का कोई सोर्स नहीं है। यदि आप मेरा वीडियो अंत तक नहीं देखते, दूसरे लोगों तक नहीं पहुंचाते, मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करते तो मेरी मेहनत बेकार चली जाती है। उम्मीद है आप सहयोग करेंगे। अखबारों और पोर्टलों में लगी खबरों को माने तो दिल्ली में बनने वाला केदारनाथ धाम मंदिर अब नहीं बनेगा। सीएम pushkar singh dhami के कड़े फैसलों के कारण दिल्ली में केदारनाथ मंदिर बना रहे ट्रस्ट को बैकफुट पर आना पड़ा है। है ना मजेदार बात। जिस तथाकथित केदारनाथ धाम का भूमि पूजन और शिलान्यास करने के लिए मुख्यमंत्री खुद पहुंचे, जिसके फोटो अपने ट्विटर यानी एक्स पर बड़े गर्व के साथ पोस्ट किए, जिसे उत्तराखंड की संस्कृति के प्रचार प्रसार के लिए जरूरी बताया, उसी का निर्माण रोकने के लिए उन्होंने ऐसे ऐसे कड़े फैसले लिए कि केदारनाथ धाम ट्रस्ट दिल्ली को बैकफुट पर आना पड़ा। अरे भाई अखबार वालों, पोर्टल वालों, बैकफुट पर तो खुद धामी जी आए हैं। जिस फसल के बीज उन्होंने खुद बोए थे, जनता के दबाव में अपने ही हाथों उसे बर्बाद करना पड़ा। हां, ये भी जोड़ना चाहूंगा कि जनता के साथ कांग्रेस का भी दबाव इस मामले में जबरदस्त रहा। किसे सुरेंद्र रौतेला ने दिल्ली में के बुराड़ी में केदारनाथ धाम मंदिर बनाने की घोषणा की।
आपको ये बात पता है। इसके लिए बाकायदा केदारनाथ धाम मंदिर ट्रस्ट दिल्ली बनाया गया। ट्रस्ट की ओर से एक रेट लिस्ट जारी की गई बाकायदा। इस लिस्ट में आजीवन ट्रस्टी बनने, सामान्य ट्रस्टी बनने, पत्नी सहित ट्रस्टी बनने आदि के रेट दर्ज किए गए थे। क्यूआर कोड के साथ जो है लोगों से इस रेट लिस्ट में चंदा भी मांगा गया था। लगता है माल मत्ता इकट्ठा हुआ तो ट्रस्ट ने 10 जुलाई 2024 को मंदिर का भूमि पूजन और शिलान्यास करने का फैसला किया। इसके लिए सीएम pushkar singh dhami को आमंत्रित किया गया। वे खुशी खुशी मंदिर का शिलान्यास करने पहुंच गए दिल्ली। भूमि पूजन और शिलान्यास के बाद सीएम साहब ने बुराड़ी में केदारनाथ मंदिर बनाए जाने को शानदार तरीके से महिमा मंडित किया। यहां तक कहा कि बुराड़ी का जिक्र तो महाभारत में है और दूसरे पौराणिक ग्रंथों में भी है। यहां केदारनाथ मंदिर बनने से उत्तराखंड की संस्कृति और सनातन संस्कृति के मूल परिचायक बाबा केदारनाथ जी का धाम हमारी संस्कृति और आस्था का आधुनिक प्रतीक बनेगा। जी बिल्कुल ऐसे ही शब्द थे उनके। अपनी आदत के अनुसार उन्होंने अपने भाषण में यह भी जोड़ा कि यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में इसी तरह सनातन संस्कृति की ध्वजा फहराई जाएगी। धामी जी अभी शिलान्यास करके लौटे भी नहीं थे कि उत्तराखंड में इस तथाकथित मंदिर का विरोध शुरू हो गया। धार्मिक मामलों के जानकारों, पंडा पुरोहितों और आम लोगों ने दिल्ली में केदारनाथ धाम के नाम पर मंदिर बनाए जाने के औचित्य पर सवाल उठाने शुरू कर दिए। और तो और ज्योतिर्मठ के शंकराचार्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद ने भी दिल्ली में केदारनाथ धाम मंदिर बनाए जाने पर ऐतराज दर्ज कर दिया। राज्य में प्रमुख विपक्षी दल कांग्रेस ने तो इस प्रस्तावित केदारनाथ मंदिर के खिलाफ हरिद्वार से केदारनाथ तक पैदल यात्रा ही शुरू कर दी। हालांकि सोनप्रयाग और केदारनाथ मार्ग पर बारिश के कारण जो टूट-फूट हुई थी, उसके बाद कांग्रेस ने सोनप्रयाग के पास ही सीतापुर में अपनी ये यात्रा रोक दी। धामी जी ने तो शायद सपने में भी नहीं सोचा होगा कि जिस मंदिर के शिलान्यास में वे इतना जोरदार आध्यात्मिक और पौराणिक किस्म का भाषण झाड़ के आए हैं दिल्ली से, उसका ऐसा विरोध हो जाएगा। मरता क्या न करता की तर्ज पर शिलान्यास के मात्र आठ दिन बाद ही 18 जुलाई को धामी जी की अध्यक्षता में उत्तराखंड कैबिनेट की एक बैठक हुई Dehradun में, और बैठक में फैसला किया गया कि चार धाम के नाम पर अब कहीं कोई मंदिर या ट्रस्ट नहीं बनेगा। इससे मिलते जुलते नाम से भी ट्रस्ट या न, या कोई मंदिर नहीं बनेगा। उस दिन सरकार की ओर से जो प्रेस नोट जारी किया गया उसमें कहा गया था कि हाल ही में संज्ञान में आया है कि चार धामों के नाम पर और कई अन्य मंदिरों के नाम पर संस्थाएं बनाई जा रही हैं।
मतलब केदारनाथ धाम ट्रस्ट के जिस मंदिर का शिलान्यास खुद सरकार के मुखिया करके आए थे, सरकार के संज्ञान में वह नाम बाद में आया। इसका मतलब तो यही हुआ ना। अब दिल्ली में केदारनाथ धाम मंदिर न बनाने का फैसला हुआ है। खबर के अनुसार सुरेंद्र रौतेला जी ने ट्रस्ट से इस्तीफा दिया है और दूसरे अध्यक्ष कोई मित्तल साहब हैं, उन्होंने मंदिर न बनाने की बात कही है। लेकिन खबर में यह नहीं कहा गया है कि जो पैसा इस ट्रस्ट ने लोगों से इकट्ठा किया था ट्रस्टी बनाने के नाम पर या चंदे के रूप में, उस पैसे का क्या होगा, लोगों को लौटाया जाएगा या नहीं। खैर, जब असली खेल पैसे का ही था तो फिर मंदिर न बनाने की घोषणा के साथ पैसों का जिक्र होना भी नहीं था। कहते हैं ना, भागते भूत की लंगोटी हाथ, मंदिर न बना तो न सही, जो माल मत्ता मंदिर के नाम पर हाथ लगा है वो तो कम से कम हाथ में रहना ही चाहिए। मंदिर का निर्माण न किए जाने के फैसले को उत्तराखंड कांग्रेस ने अपनी जीत बताया। हालांकि यह अधूरा सच है। विरोध सिर्फ कांग्रेस ने नहीं किया था, बल्कि भाजपा कार्यकर्ताओं को छोड़कर पूरे उत्तराखंड ने इस मंदिर का एक स्वर में विरोध किया था। फिर भी कांग्रेस के प्रयासों को हम नकार नहीं रहे हैं। मंदिर के विरोध में कांग्रेस ने जो पैदल यात्रा शुरू की थी, उसने सरकार को सचमुच हिला दिया था। इस यात्रा से बौखलाई बीजेपी के पास अनाप शनाप बयान देने के अलावा कुछ भी बाकी नहीं रह गया था। कांग्रेस ने जब अपनी यात्रा स्थगित की थी बारिश के कारण, तो राज्य के कैबिनेट मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल ने कैसा शर्मनाक बयान दिया था, आप भी सुनिए।
तो क्या हमारे माननीय करण महाराज जी ये बताएंगे कि जो वो यात्रा निकाल रहे थे तो उनकी यात्रा को <laughs> भगवान केदार ने रोक दिया, क्योंकि उनकी नीयत साफ नहीं थी। और उन्होंने जिस प्रकार से केदार यात्रा का राजनीतिकरण किया, और आप देखिए जिस प्रकार से जो लोग सनातन विरोधी, जो लोग भगवान श्री राम के विरोधी, आज उनको सनातन की भगवान केदार की याद आई तो भगवान केदार ने उनकी उस यात्रा को अवरुद्ध कर दिया, क्योंकि भगवान केदार के दरबार में वही जा सकते हैं जिसको भगवान केदार बुलाएंगे। तो यानी कि आप मान के चलिए कि केदार जी की यात्रा को उन्होंने बीच में रोका, तो उनको अभी पहले अपना मन और मंतव्य साफ करना चाहिए। चलो।
मंदिर न बनाने के फैसले को लेकर बीजेपी की तरफ से भी बयान आया है। पार्टी के प्रदेश मीडिया प्रभारी हैं कोई मनवीर सिंह चौहान, उनके हवाले से खबर छपी है जो आप देख रहे हैं कि सीएम pushkar singh dhami की सख्ती के कारण दिल्ली में केदारनाथ मंदिर का निर्माण बंद हुआ है।
इसके अलावा अपने बयान में उन्होंने सनातन की बात भी कही है। दरअसल आजकल बीजेपी वालों की कोई भी बात सनातन का जिक्र किए बिना पूरी होती नहीं है। रस्म अदायगी उन्होंने भी की और कहा कि कांग्रेस सनातन विरोधी है। मंदिर का निर्माण बंद करने संबंधी अपने बयान में उन्होंने ये बात कही है। हम फिर उनसे यही सवाल करेंगे कि सख्ती करके इस तथाकथित केदारनाथ मंदिर का निर्माण बंद करवाने वाले मुख्यमंत्री इसके शिलान्यास में क्यों गए थे? दरअसल अंदर की बात यह है कि विधायक शीला रानी रावत के निधन के बाद केदारनाथ विधानसभा सीट खाली हो गई है। इस सीट पर आने वाले दिनों में होना है उपचुनाव। बीजेपी के लिए यह सीट प्रतिष्ठा का सवाल है। अयोध्या और बद्रीनाथ के बाद अब केदारनाथ सीट भी बीजेपी हार गई तो पहले से ही संदेह में घिरी इस पार्टी की तथाकथित धर्मपरायणता पर और हिंदुत्व पर एक और बड़ा सवाल या निशान लग जाएगा। ऐसे में स्वर्गीय शैला रानी रावत के निधन के तुरंत बाद ही दिल्ली में केदारनाथ मंदिर बनाने का शिगुफा छोड़ा गया। बीजेपी को लगता था कि इससे केदारनाथ क्षेत्र में लोगों में अच्छा संदेश जाएगा और उपचुनाव में उसके हाथ एक उपलब्धि लग जाएगी, लेकिन बीजेपी का हर दांव अब उल्टा पड़ रहा है और उसके अपने ही काम उसके लिए चक्रव्यूह साबित हो रहे हैं। दिल्ली में केदारनाथ मंदिर के मामले में भी ऐसा ही हुआ। लोगों ने दिल्ली में केदारनाथ मंदिर का विरोध शुरू कर दिया तो लगे हाथ कांग्रेस ने भी राजनीतिक लाभ उठाने की योजना बना दी और हरिद्वार से पैदल यात्रा शुरू कर दी। मुख्यमंत्री और बीजेपी चारों तरफ से घिर गए और फिर जैसा कि मैंने कहा, जिस फसल को बड़ी उम्मीद के साथ अपने ही हाथों बोया था, सींचा था, उसे अपने ही हाथों नष्ट करना पड़ गया। कुल मिलाकर बात यह है कि दिल्ली में केदारनाथ मंदिर न बनाए जाने को बीजेपी वाले बेशक अपनी जीत और मुख्यमंत्री के प्रयासों का परिणाम बता रहे हों, लेकिन वास्तव में यह मुख्यमंत्री धामी की बड़ी नैतिक और राजनीतिक हार है। हमें यह कहने में कोई गुरेज नहीं है कि मुख्यमंत्री बैकफुट पर आए हैं और उनकी लोकप्रियता यदि कोई है तो उस पर इससे असर पड़ेगा। यदि कोई है तो इसलिए कह रहा हूं कि विधानसभा चुनावों में मुख्यमंत्री साहब अपनी सीट हार गए थे, उन्हें जबरदस्ती मुख्यमंत्री बनाया गया था। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आप महसूस करते हैं कि इस वीडियो को बनाने में थोड़ी बहुत मैंने मेहनत की है और आपको इससे कुछ काम की जानकारी मिली है तो लाइक और कमेंट के साथ वीडियो शेयर भी करें और चैनल जरूर सब्सक्राइब कर दें। यदि आप समर्थ हैं तो अपनी जेब खर्च में से एक छोटी सी। जल्दी मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। नमस्कार।